हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे ये चार कैंडलस्टिक दिख रहा होगा और चारों कैंडलस्टिक का कलर आपको ग्रीन दिखेगा। तो क्या जब ये चारों कैंडलस्टिक फॉर्म होगा तो क्या यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाएंगे? बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे। अब आपके मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा कि हम ऐसा क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि इन चारों कैंडलस्टिक का जो स्ट्रेंथ है वो आपका अलग-अलग स्ट्रेंथ है। एग्जाम्पल के थ्रू आप समझ सकते हैं कि आप शेर और गीदड़ के स्ट्रेंथ को एक साथ कंपेयर नहीं कर सकते हैं। सेम टाइप ऑफ स्ट्रेंथ यहाँ पे कैंडलस्टिक का भी दिखेगा आपको। चारों कैंडलस्टिक को आप एक जैसा ट्रीट नहीं कर सकते हैं। सबसे पहला ये वाला कैंडलस्टिक, ये वाला आपका एज अ लाइन के रूप में ट्रीट कर सकते हैं, ये आपका शेर कैंडलस्टिक है। ये जब भी फॉर्म हो, चाहे सेलर्स के इलाके में फॉर्म हो या फिर अपसाइड मोमेंटम में फॉर्म हो, कहीं पे फॉर्म हो, इसके बाद मार्केट आपका ऊपर की तरफ जाता है। यानी ये कैंडल जहां भी फॉर्म हो जाए उसके बाद आप बाई साइड की तरफ जा सकते हो। दूसरा वाला कैंडलस्टिक इससे थोड़ा सा कमजोर है, तो इसको आप लाइन नहीं एज ए टाइगर के रूप में समझ सकते हो। मतलब इसके पास भी अच्छा खासा स्ट्रेंथ है और ये भी जहां पे फॉर्म होता है इसके बाद आप बाई साइड की तरफ जा सकते हो। बाकी तीसरे कैंडल के ऊपर अगर हम बात करें तो इसको आप एज अ गीदड़ की तरह समझ सकते हो, यानी ये कैंडलस्टिक का अकेले कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, अकेले किसी और के इलाके में जाके ये वहां पे अपना कब्जा नहीं दिखा सकता। जैसे ये दोनों कैंडलस्टिक आपके सेलर्स के इलाके में घुस के भी मार्केट को अपने फेवर यानी बायर्स के कंट्रोल में कर सकता है, लेकिन उतना स्ट्रेंथ इसमें नहीं है। इसमें स्ट्रेंथ कब आएगा? जब इस तरह का हमें एक दो और कैंडलस्टिक देखने को मिलेगा। जैसे गीदड़ आपको कभी अकेला किसी का शिकार नहीं कर सकता, उसके लिए झुंड में आना पड़ेगा, या नहीं तो ये आपका एक दो कैंडलस्टिक फॉर्म को हो ऐसा ही, तब आपका ये मार्केट को बायर्स के कंट्रोल में रहेगा। अदरवाइज इसके साथ इन दोनों में से कोई एक कैंडलस्टिक हो, आगे या पीछे उससे फर्क नहीं पड़ता, इससे पहले इससे बाद में इस तरह का कोई भी कैंडलस्टिक फॉर्म हो जाए तब जाके ये मार्केट को बायर्स के कंट्रोल में ले सकता है, अदरवाइज इसका सिंगल कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। तो ये कैंडलस्टिक अगर आपको अकेला फॉर्म होता है तो इसके बेसिस पे यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाना पसंद नहीं करेंगे। उसके बाद चौथा कैंडलस्टिक की बात करें तो आपका न्यूट्रल कैंडलस्टिक है, जो कि बायर्स और सेलर्स के बीच में जो हमेशा मार्केट में झगड़ा रहता है उसका सुलटाने का काम करता है, यानी ये बायर्स और सेलर्स के बीच में एक सीज फायर का काम करता है। और उसके बाद अगर बायर्स जल्दी उठ के खड़ा हो गए और मार्केट को अपने कंट्रोल कर लिए तो फिर मार्केट ऊपर जाएगा, और ये कैंडल फॉर्म होने के बाद अगर सेलर्स खड़ा हो गए और उसके बाद मार्केट को अपने कंट्रोल कर लिए तो प्राइस आपका नीचे की तरफ जाएगा। तो आपने देखा कि कैसे हमने एग्जांपल के थ्रू आपको बता दिया कि ये कैंडलस्टिक हमें अलग-अलग स्टोरी बता रहा है, सारे कैंडलस्टिक का स्ट्रेंथ अलग-अलग है। तो चलिए अब हम चार्ट पे चलते हैं और इन चारों कैंडलस्टिक के स्ट्रेंथ को समझने की कोशिश करते हैं। तो अब यहाँ पे आपको चार्ट पे दिख रहा होगा ये दो कैंडलस्टिक है, ये है आपका दूसरे नंबर का और ये है आपका पहले नंबर का। अब देखिए यहाँ पे दूसरे नंबर कैंडल फॉर्म हुआ, ऊपर में छोटा सा टेल है, यहाँ पे भी आपको ऊपर में छोटा सा टेल देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हुआ, इससे पहले सेलर्स का कब्जा था मार्केट में, उसके बाद ये कैंडल फॉर्म हुआ है और उसके बाद प्राइस देखिए आपका ऊपर की तरफ भी निकला, यानी ये कैंडल फॉर्म होने के बाद प्राइस आपका ऑलमोस्ट लगभग 200 से 300 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया, जो कि INTRADAY ट्रेडर के लिए सफिशियंट हो जाता है। उसके बाद वापस से सेलर्स ने मार्केट को अपने कंट्रोल किया और नेक्स्ट डे भी मार्केट आपका गैप डाउन ही ओपन हुआ है। ये कैंडलस्टिक फॉर्म हुआ है, मार्केट को थोड़ा सा ऊपर की तरफ ले गया ड्रैग करके, लेकिन बायर्स का दबदबा नहीं आया, पॉजिटिव मोमेंटम नहीं ला पाया है। उसके बाद क्या हुआ, पहले नंबर का कैंडलस्टिक फॉर्म किया, मतलब यहाँ पे कैंडलस्टिक के किंग का एंट्री हुआ, यानी पॉजिटिव कैंडलस्टिक के किंग का एंट्री हुआ। और ये बनने के बाद मैंने आपको बताया था कि most of the time market आपका ऊपर की तरफ जाता है। इससे पहले देखिए सेलर्स मार्केट कंट्रोल किए हुए थे, इसके बाद भी रेड कैंडल फॉर्म हुआ है, लेकिन अल्टीमेटली मार्केट का डायरेक्शन क्या था, ऊपर की तरफ बना था। यानी जब भी आपका ये दोनों कैंडलस्टिक दिखे तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, बाई साइड की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि ये दोनों कैंडलस्टिक काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडलस्टिक है। इसको आप एज अ लायन और टाइगर के रूप में समझ सकते हैं कि जंगल में उसका किस तरह का दबदबा है, और सेम दबदबा इन दोनों कैंडलस्टिक का रहता है चार्ट पैटर्न पे। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं। और ये कैंडलस्टिक जहां पे भी आपको दिख जाए, अब यहाँ पे क्या हो सकता है, यहाँ पे इसका बॉडी साइज थोड़ा सा बड़ा भी हो सकता है। ग्रीन कैंडल का बॉडी साइज अगर इतना बड़ा भी रहे फिर भी आपको स्ट्रेंथ में कमी नहीं आएगा, इसका स्ट्रेंथ और ज़्यादा ही इंक्रीज होगा। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ और एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ ताकि आपको और क्लियरिटी से यहाँ पे समझ में आ जाए। अब यहाँ पे देख सकते हैं सेम टाइप ऑफ कैंडलस्टिक है, यहाँ पे थोड़ा सा हमें ऊपर में टेल देखने को मिल रहा है, लेकिन आपको एग्जैक्ट कैंडल नहीं मिलेगा, लेकिन ये भी आपका फर्स्ट कैंडलस्टिक जैसा ही है। और यहाँ पे भी ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, उससे पहले सेलर्स मार्केट को कब्जा किए हुए थे, मतलब ये सेलर्स के इलाके में घुसा है, उसके बाद मार्केट को अपने कंट्रोल में लिया, फिर यहाँ से बायर्स ने मार्केट को टेक ओवर किया और फिर मार्केट आपका देखिए ऊपर की तरफ निकला है। मतलब ये दूसरे के इलाके में घुस के मार्केट को अपने कंट्रोल में करता है और इसलिए इस कैंडलस्टिक का दबदबा रहता है, और इसलिए जब ये कैंडलस्टिक फॉर्म होता है तो हम बाई साइड की तरफ जाना प्रेफर करते हैं। तो इस तरीके से आप इन सारे कैंडलस्टिक को आइडेंटिफाई कर सकते हैं और इन सारे कैंडलस्टिक का प्लेसमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहता है। अगर मार्केट पहले से ही ऊपर की तरफ जा रहा, मतलब मार्केट ऑलरेडी बायर्स के कब्जों में है, उसके बाद अगर इस तरह कैंडलस्टिक फॉर्म होता है तो मतलब मार्केट और ऊपर की तरफ जाएगा, मतलब वहाँ पे इसका इंपॉर्टेंस उतना ज़्यादा नहीं रहता। इसका इंपॉर्टेंस कब रहता है? जब मार्केट हमारे फेवर में नहीं है, जब दूसरा कोई मार्केट को कैप्चर किए हुए तब जाके ये एंट्री करता है और मार्केट को अपने कैप्चर में करता है, तब इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है। अपसाइड मोमेंटम में इसका इंपॉर्टेंस नहीं होता है क्योंकि मार्केट ऑलरेडी इसके कब्जे में ही है। सेम तरीके से जो दूसरा कैंडलस्टिक है उसका भी इंपॉर्टेंस समझ सकते हैं। इस कैंडलस्टिक को भी आप ट्वीट कर सकते हैं आप थर्ड कैंडलस्टिक के जरिए। यहाँ पे मैं आपको इसका पिक्चर ले देता हूँ ताकि आपको और आसानी से समझ में आ जाए। अब यहाँ पे देखिए आपके सामने पिक्चर भी आ गया। अब ये जो कैंडलस्टिक है ये तीसरा वाला कैंडलस्टिक है जिसका अकेला कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। अब देखिए सबसे पहला स्ट्रॉन्गेस्ट कैंडल फॉर्म हुआ है, मतलब ये आपका पहले या दूसरे में से किसी में भी डाल सकते हैं, वो कैंडलस्टिक फॉर्म हुआ। उसके बाद यहाँ पे तीसरे नंबर का कैंडलस्टिक फॉर्म हुआ है, तब जाके इसका इंपॉर्टेंस बढ़ता है। मैंने क्या बोला था, इसका अकेला कोई इंपॉर्टेंस नहीं रहता है। जब इसके आगे या पीछे इन दोनों में से कोई एक कैंडल हो तब जाके इसका इंपॉर्टेंस होता है। और इससे पहले ग्रीन कैंडल फॉर्म किया, मतलब मार्केट को अपने कब्जे में लिया और उसके बाद इसको दे दिया कि भाई आप मार्केट को तुम संभालो, ऊपर की तरफ ले जाओ। और देखिए मार्केट आपका ऑलरेडी ऊपर की तरफ निकला भी है। तो इस तरीके से आप कैंडल के बिहेवियर को समझना पड़ेगा, कैंडल क्या स्टोरी बता रहा है, कैंडल का क्या स्ट्रेंथ है, कब स्ट्रेंथ होता है, कब स्ट्रेंथ नहीं होता है, वो चीज़ आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा। और अगर आप इस चीज़ को अच्छे से समझ जाएंगे तब आप सही जगह पे एंट्री ले सकते हैं। उस तरीके से आप मार्केट के डायरेक्शन को भी कैंडलस्टिक के जरिए आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सिर्फ कैंडलस्टिक का नॉलेज होना जरूरी नहीं है, उसका प्लेसमेंट होना जरूरी है और उसके साइकोलॉजी को भी समझना। हर एक कैंडलस्टिक का साइकोलॉजी अलग-अलग है। जैसा कि मैंने यहाँ पे आपको बताया कि इस तरह से आपको कोई नहीं बताएगा, सारा कैंडल ग्रीन है, अब सारे का स्ट्रेंथ अलग-अलग है, सारा आपको एक कहानी नहीं बोल रहा। कोई कैंडलस्टिक बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, कोई उससे कम स्ट्रांग है, कोई वीक है, किसी कैंडलस्टिक का अकेला इंपॉर्टेंस नहीं होता, कोई कैंडलस्टिक न्यूट्रल होता है जो कि फाइट करना नहीं चाहता और ये हमेशा शांति में विश्वास रखता है, यानी सेलर्स और बायर्स के बीच में सीज फायर करवाने की कोशिश करता है। तो सारे कैंडलस्टिक का साइकोलॉजी, मानसिकता अलग-अलग है, वही चीज़ आपको समझना है। अगर आपको स्टॉक मार्केट से प्रॉफिट बनाना है तो आपको ये चीज़ समझना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे हम कुछ और एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए इन दोनों कैंडलस्टिक पे फोकस कीजिए। कभी-कभी आपको इस तरह कैंडलस्टिक सिंगल दिख जाएगा, अकेले दिख जाएगा, लेकिन कभी-कभी दो कैंडल को हमें ब्लेंड करना पड़ेगा, दो कैंडल को ज्वाइन करना पड़ेगा, तब जाके हमें इस तरह कैंडलस्टिक दिखेगा। तो अगर आपको कैंडलस्टिक ब्लेंडिंग का आइडिया नहीं है तो उसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पे क्लिक करके आप हमारा वीडियो देख सकते हो, नहीं तो आप आई बटन पे क्लिक करके भी वीडियो देख सकते हो। अब इन दोनों कैंडल को ब्लेंड करते हैं। देखिए कैंडलस्टिक ओपन यहाँ पे हुआ, दूसरा कैंडलस्टिक क्लोज ऊपर दिया है, तो ये इसका बॉडी हो जाएगा। और ध्यान रखना है बॉडी का साइज ग्रीन होगा, ऊपर में छोटा सा टेल है उससे कोई मतलब नहीं है, नीचे में लंबा टेल है। मतलब अब देखिए कैसा कैंडलस्टिक बना है, पहला कैंडलस्टिक जैसा बना, मतलब ये आपका शेर कैंडलस्टिक लायन कैंडलस्टिक बना है। और ये कब बना, जब मार्केट आपका सेलर्स के कब्जा में था तब बना है। मतलब सेलर्स के कब्जे से बाहर निकाला और मार्केट किसको सौंपा, बायर्स को सौंप दिया है। उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऊपर की तरफ निकला। तो जब भी इस तरह कैंडलस्टिक फॉर्म हो, ये कभी-कभी आपको अकेला फॉर्म होगा, लेकिन कभी-कभी आपको भ्रम में डालने के लिए, कंफ्यूज करने के लिए अकेला फॉर्म नहीं होता। यानी मार्केट कभी भी अपने प्रीवियस एक्शन को बहुत कम बार रिपीट करता है, सारा कुछ सेम रहता है लेकिन थोड़ा बहुत उसमें चेंजेस कर देता है। मार्केट हमेशा डेली आपको कुछ ना कुछ नया सिखाता है, इसलिए आपको हमेशा सीखने फोकस करना और आपको जो पिक्चर माइंड में रखना, ये वाला कैंडलस्टिक का रखना, उसके बाद आपको देखना है कि दो तीन कैंडल ज्वाइन करके क्या इस तरह कैंडल फॉर्म हो रहा है, ये भी चीज़ आपको हमेशा देखना पड़ेगा, तब आपको समझ में आएगा। तो मार्केट आपको हमेशा अलग-अलग चैलेंज देता है। तो यहाँ पे चलिए हम कुछ और देखते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको लगभग ये आपको फर्स्ट कैंडल जैसा ही फॉर्म हुआ है, ऊपर में आपको छोटा सा टेल दिखेगा, वो कोई नेग्लिजिबल टेल है जिसको हम उतना ज़्यादा कंसीडर नहीं करेंगे। यानी ये भी आपका फर्स्ट कैंडलस्टिक जैसा फॉर्म हुआ है। और उससे पहले किसका दबदबा था देख सकते हैं, सेलर्स का दबदबा था, यानी रेड कैंडल फॉर्म हुआ था और मार्केट थोड़ा बहुत नीचे की तरफ ही गिरा था। मतलब सेलर्स मार्केट को कब्जा किए हुए थे और उसके बाद ये आया, उसके बाद किसका कब्जा हो गया, बायर्स का कब्जा हुआ, मार्केट आपका ऊपर की तरफ निकला है। और उसके बाद देखिए इस तरह कैंडल के बाद आपका ये कैंडल फॉर्म हुआ है, मतलब यहाँ पे आपका दूसरा कैंडलस्टिक फॉर्म हुआ है। उसके बाद देख सकते हैं टेल और ज़्यादा है, मतलब सेम टाइप ऑफ कैंडलस्टिक यहाँ पे भी फॉर्म होता गया है और ये मार्केट आपका ऊपर की तरफ निकलता चला गया है। इस तरीके से आप और एग्जाम्पल देख सकते हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल आपको यहाँ पे दिख जाएंगे जो कि आपको बिहेवियर को जस्टिफाई करते हुए दिखेंगे। अब ये देखिए, ये वाला कैंडलस्टिक आपका तीसरा कैंडलस्टिक है। मैंने क्या बताया था, इस तरह का कैंडलस्टिक का इंपॉर्टेंस अकेला नहीं होता, इसके साथ कोई और बुलिश कैंडल होना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है, इससे पहले आपका एक ज़बरदस्त बुलिश कैंडल यहाँ पे आपको दिख रहा, मतलब उससे पहले बायर्स ने ऑलरेडी एंट्री किया और मार्केट को संभालने की कोशिश किया, मतलब इसके सपोर्ट में आया। ये कैंडलस्टिक अकेला नहीं है, इसके सपोर्ट में एक और ग्रीन कैंडल है। उसके बाद ये फॉर्म हुआ है, उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऊपर की तरफ गया है। अगर ये कैंडलस्टिक यहाँ पे अकेला फॉर्म होता, इंडिविजुअल रहता, तो फिर हम इस पर भरोसा नहीं करते। इसके बाद हो सकता है प्राइस थोड़ा बहुत ऊपर जाए, लेकिन आपका वापस से नीचे की तरफ आ जाएगा। अब इसके बाद देखिए ये कैंडलस्टिक आपका गिरते हुए मार्केट में फॉर्म हुआ है। अब ये क्या करता है, ये सीज फायर करवाने की कोशिश करता है, लेकिन यहाँ पे इसका कोई इंपॉर्टेंस, कोई वैल्यू नहीं रह गया, क्योंकि इसके बाद सेलर्स उससे पहले भी थे और उसके बाद भी सेलर्स थे। अब यहाँ पे एक और एग्जांपल के थ्रू आप समझने की कोशिश कर सकते हैं।
यहाँ पे अब आप एक और एग्जांपल देख सकते हैं। यहाँ पे आपका देखिए ये आपका दूसरे नंबर का फॉर्म हुआ क्योंकि ऊपर में छोटा सा हमें टेल देखने को मिल रहा है। अब उससे पहले मार्केट ऑलरेडी आपका अपसाइड ट्रेंड में था, थोड़ा सा रेड कैंडल फॉर्म हुआ था और जैसे ही रेड कैंडल फॉर्म हुआ बायर्स ने अपना स्ट्रेंथ दिखा दिया कि भाई यहाँ पे हम भी मौजूद है, मार्केट यहाँ से नीचे नहीं जाएगा, मार्केट ऊपर ही जाएगा। उसके बाद देखिए मार्केट आपका ऊपर की तरफ ही निकला। अब यहाँ पे देखिए आपका छोटा सा है लेकिन एक न्यूट्रल कैंडलस्टिक आपका फॉर्म होता हुआ दिखा, देख सकते हैं, जहाँ पे आपका ऊपर भी टेल है और नीचे भी आपको सेम अमाउंट ऑफ टेल दिखेगा। मतलब ये क्या करवाना चाह रहा है, ये आपका मार्केट को सीज फायर करवाने की कोशिश कर रहा है। यानी यहाँ पे आप देख सकते हैं लगातार तीन कैंडल जहाँ पे बायर और सेलर्स का जो स्ट्रेंथ है वो लगभग एक बराबर हो गया। अब इस तरह कैंडलस्टिक फॉर्म होता है तो यहाँ पे क्या देखना होता है, कैंडलस्टिक के हाई और लो को। अगर लो को ब्रेक करके मार्केट नीचे आया उसके बाद क्या होगा, सेलर्स मार्केट को कंट्रोल करेगा और प्राइस आपका नीचे की तरफ जाएगा। अगर इसके हाई को ब्रेक करके मार्केट ऊपर निकला मतलब बायर्स मार्केट को टेक ओवर करेगा और प्राइस आपका ऊपर की तरफ निकलेगा। तो जब भी आपका न्यूट्रल कैंडल फॉर्म हो, यानी जो मैंने आपको बताया था उसमें फोर्थ कैंडलस्टिक फॉर्म हो, तो आपको यही चीज़ देखना है कि इसके हाई और लो को यहाँ पे नोट कर लेना, इसके हाईएस्ट पॉइंट और लोएस्ट पॉइंट को नोट कर लेना। लोएस्ट पॉइंट ब्रेक करके मार्केट नीचे आया मतलब मार्केट को वापस से सेलर्स ने कंट्रोल कर लिया, प्राइस नीचे जाएगा। हाई को ब्रेक करके ऊपर निकला मार्केट मतलब वापस से बायर्स एक्टिव हो गया, प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा। तो ये कैंडल फॉर्म होने के बाद इसका हाई और लो मार्क कीजिए और हाई ब्रेक होता है तो आप बाई साइड की तरफ जा सकते हैं, लो ब्रेक होगा तो मार्केट नीचे जाएगा, सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। तो इस तरीके से आप इन चारों कैंडलस्टिक के बिहेवियर को समझ सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। सो that's all friends, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए ताकि इस तरह के वीडियो और भी हम रेगुलर बेसिस पे बनाते रहें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।